Hello friends, ladies craze channel में आप सबको स्वागत है। आज के वीडियो में हम देखेंगे 11 से 12 साल बच्चे के लिए अंब्रेला frock की कटिंग और स्टिचिंग वीडियो। आज के वीडियो में पहले हम कटिंग देखेंगे, फ्रॉक की कटिंग। नेक्स्ट वीडियो में इस ड्रेस की स्टिचिंग आपको पूरे दिखाऊंगी मैं। स्टिचिंग वीडियो देखने के लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। सब्सक्राइब किया तो मैंने अपलोड किया हुआ सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर आएगी, इसलिए आपको सब्सक्रिप्शन करना ज़रूरी है। इस फ्रॉक को स्टिच करने के लिए मैंने लिया है पौने तीन मीटर कपड़ा। 11 से 12 साल बच्चे के लिए आपको तीन मीटर, पौने तीन से तीन मीटर कपड़ा चाहिए। पौने तीन मीटर पे आप इस फ्रॉक को स्टिच कर सकते हो। आपको ज़्यादा लेंथ चाहिए तो थोड़ा ज़्यादा चाहिए, तीन मीटर तक आपको फैब्रिक लेना है। पहले हम छः से सात साल बच्चे के लिए भी मैंने अंब्रेला frock की कटिंग और स्टिचिंग वीडियो अपलोड किया है मेरे चैनल में। आप अभी तक नहीं देखा तो ऊपर लिंक दे दिया है मैंने। इस वीडियो में आप छः से सात साल बच्चे के लिए अंब्रेला frock की कटिंग और स्टिचिंग पूरे वीडियो देख सकते हो। इस फ्रॉक को कटिंग करने के लिए आपको मेजरमेंट्स बराबर लेना है। कैसे आपको मेजरमेंट्स लेना है मैं आपको साथ साथ बताऊंगी। पहले हमें अंब्रेला frock स्टिच करने के लिए फ्रॉक के पूरा लेंथ लेना होगा। शोल्डर से आ, कितना आप लेंथ रखना चाहते तो उतना आपको लेना है। टोटली मुझे फ्रॉक की लेंथ रेडी करना है फोर्टी इंचेस। इसमें टॉप पार्ट और स्कर्ट पार्ट दो आते हैं। टॉप पार्ट की लेंथ मुझे रेडी करना है ट्वेल्व इंचेस और स्कर्ट पार्ट की लेंथ ट्वेंटी एट इंचेस। फोर्टी में top part twelve inch minus किया तो स्कर्ट पार्ट की लेंथ ट्वेंटी एट इंचेस हुआ। इसके बाद चेस्ट की मेजरमेंट लेना है आपको। चेस्ट है ट्वेंटी ट्वेंटी एट इंचेस और वेस्ट है और कमर की साइज़ है ट्वेंटी फोर इंचेस। इसके बाद हमें कपड़े को वन एंड में इस तरह फोर लेयर्स में बराबर फोल्ड करना है। ये देखिए, इस तरह मैंने फैब्रिक की वन एंड को फोर लेयर्स में फोल्ड किया है, क्योंकि टॉप पार्ट की फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट दोनों को हम एक ही साथ कट करेंगे, इसलिए मैंने कपड़े को फोर लेयर्स में फोल्ड किया है। आप चाहे तो सेपरेट भी कट कर सकते हो। इस तरह इस तरह एक ही बार टॉप पार्ट और बैक पार्ट को कट किया तो बराबर आ जाएगी, इसलिए मैंने फोर लेयर्स में फोल्ड किया है। इसके बाद पहले हमें चेस्ट की मार्किंग करना है। मेरी तरफ फोल्डेड साइड है और कैमरा की तरफ ओपन साइड है। टोटली मैं फैब्रिक के वन एंड को फोर लेयर्स में फोल्ड किया है। इसके बाद पहले हम चेस्ट की मार्किंग करेंगे। चेस्ट है ट्वेंटी एट इंचेस। इसमें आपको चौथवा भाग करना होगा ट्वेंटी एट इंचेस पे। ट्वेंटी एट इंचेस की चौथवा भाग हुआ सात इंच।
सात इंच में आपको दो इंच मार्जिन रखना चाहिए। कि, कितना आप चेस्ट में दो इंच मार्जिन रखना है टोटली। आपकी मेजरमेंट के हिसाब से चेस्ट की चौथवा भाग प्लस दो इंच मार्जिन रखना है। इसके बाद टॉप पार्ट की लेंथ मुझे रेडी करना है ट्वेल्व इंचेस। ट्वेल्व इंचेस में हम एक इंच ऐड करेंगे सिलाई मार्जिन के लिए। टॉप पार्ट की लेंथ में वन इंच ऐड किया है और विड्थ में दो इंच मार्जिन रख दिया है मैंने। इस तरह मैंने चेस्ट और कमर की मार्किंग किया है। चेस्ट है सेवन इंच और दो इंच मार्जिन के लिए। इसके बाद कमर की मार्किंग करेंगे। कमर है twenty four inches. Twenty four inches की चौथा भाग हुआ सिक्स इंचेस दो इंच मार्जिन के लिए और एक इंच टक्स के लिए मैंने एक्स्ट्रा रख दिया है कमर पार्ट में। बड़ों के लिए दो से तीन इंच तक आप चेस्ट की टक्स की मार्किंग ऐड करना होगा आपको। छोटे बच्चों के लिए एक इंच एक इंच ज़्यादा रखेंगे। इस तरह मैंने लेंथ और चेस्ट की मार्किंग किया है और बॉक्स भी बना लिया है। अभी हम मेन फैब्रिक से टॉप पार्ट को कट करके अलग करेंगे, मार्किंग करने के लिए इजी हो जाए। ये देखिए टॉप पार्ट की कपड़े को मैंने कट किया है। इसके बाद नेक की विड्थ को मार्क करेंगे। मैं इस फ्रॉक में बोट नेक बना रही हूँ, इसलिए फोल्डेड साइड से मैंने तीन इंच पे मार्क किया है। ये देखिए फोल्डेड साइड से हम तीन इंच पे मार्क करेंगे बोट नेक के लिए। ये देखिए तीन इंच पे मैंने मार्क कर दिया है। इसके बाद आपको नॉर्मल नेक रखना है तो दो इंच रख सकते हो नेक विड्थ को, और शोल्डर मैंने रख दिया है two point five inches. Normal neck के लिए तीन इंच शोल्डर रख दीजिए। इसके बाद शोल्डर पॉइंट से नीचे हमें आर्म होल्ड की लेंथ को मार्क करना है। आर्म होल्ड की लेंथ मैंने रख दिया है सिक्स इंचेस, क्योंकि बोट नेक बना रहे हैं नॉर्मल से आपको एक इंच ज़्यादा रखना होगा। आर्म होल्ड की लेंथ को पाँच इंच रखते हैं नॉर्मली किड्स की आर्म होल की लेंथ को एक इंच मैंने बढ़ा दिया है। इसके बाद वन एंड हाफ इंच पे मैंने आर्म होल को राउंड शेप दे दिया है। फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट को सेपरेट करने के बाद फ्रंट पार्ट के आर्म होल को आपको एक इंच पे राउंड शेप देना होगा। इसके बाद नेक को भी एक बॉक्स बना लिया है नेक शेप देने के लिए। इसमें हम बोट शेप बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से मैंने बोट शेप बना लिया है। नेक की लेंथ मैंने फ्रंट रख दिया है चार इंचेस। फ्रंट और बैक पार्ट दोनों के लिए एक ही नेक साइज रख दिया है मैंने बोट नेक को। फटाफट से हम कट कर देंगे टॉप पार्ट को। मैंने इस वीडियो को कन्नड़ा में भी अपलोड किया है, आप चाहे कन्नड़ा में भी देख सकते हो इस वीडियो को। मैंने ऊपर लिंक दे दिया है, आई कार्ड में। आई कार्ड के ऊपर लिंक लिंक के ऊपर क्लिक कर दीजिए और कन्नड़ा में इस वीडियो को देख लीजिए। और फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट दोनों को अलग करेंगे। ये देखिए, इस तरह से मैंने Umbrella frock की टॉप पार्ट को कट किया है। ये बैक पार्ट है और ये फ्रंट पार्ट है। बैक पार्ट को सेपरेट करेंगे और फ्रंट पार्ट के आर्म होल को हम वन इंच पे राउंड शेप दे देंगे। ये देखिए, इस तरह से मैंने फोल्ड करके रख दिया है। अभी हम आर्म होल को वन इंच पे राउंड शेप दे देंगे। फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट के लिए हमने वन एंड हाफ इंच पे राउंड राउंड किए थे आर्म होल को। अभी हम एक इंच पे राउंड शेप दे देंगे। टॉप पार्ट की कटिंग अभी पूरा हो चुका है Umbrella frock के लिए। ये फ्रंट पार्ट है और ये बैक पार्ट है। इसके बाद हम अम्ब्रेला स्कर्ट के लिए अम्ब्रेला कटिंग करेंगे। बचे हुए कपड़े को हम बराबर से डबल फोल्ड करना होगा। इस फ्रॉक को स्टिच करने के लिए मैंने लिया है पौने तीन मीटर कपड़ा। इस तरह डबल फोल्ड करके मैंने बिछा दिया है फैब्रिक को। मैंने इस फैब्रिक को मीशो पे लिया है, आप चाहे तो मीशो पे चेक कर दीजिए, बहुत सारे डिज़ाइंस आपको मिल सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से मैंने कपड़े को डबल फोल्ड किया है। डबल फोल्ड करने के बाद कैमरा की तरफ फोल्डेड साइड है और इस तरफ ओपन साइड है। आपको लहंगा के लिए कट करना है तो फैब्रिक को फोल्डेड साइड पे आप इस कॉर्नर पे आप फोल्ड करना होगा ट्रायंगल शेप में, और फ्रॉक के लिए कट करना है तो इस तरफ ओपन साइड पे आपको ट्रायंगल शेप में फोल्ड करना होगा। मुझे फ्रॉक के लिए कट करना है तो ओपन साइड को मैं कॉर्नर करूँगी। इस कपड़े इस कॉर्नर को यहाँ पे ये देखिए, इस तरह से मैंने ट्रायंगल शेप में फोल्ड किया है। ये देखिए, यहाँ पे मैंने फोल्ड किया है। बहुत ही इजी स्टेप्स में मैं आपको दिखा रही हूँ कैसे आपको Umbrella frock के लिए कपड़े को कट करना है। ये देखिए, इस तरह से मैंने आ, कपड़े को फोर लेयर्स में ट्रायंगल शेप को बना लिया है। ये देखिए, फोर लेयर्स में फोल्ड किया है कपड़े को। पहले मैंने डबल फोल्ड किया है, इसके बाद ओपन साइड को कॉर्नर करते हुए फोल्डेड साइड को ट्रायंगल शेप में फोल्ड किया है। इसके बाद आपको स्कर्ट पार्ट के लिए मार्किंग करना होगा अम्ब्रेला शेप में। पहले आपको टॉप पार्ट लेना है। टॉप पार्ट को लेने के बाद टक्स के लिए हमने एक इंच को छोड़ दिया है, इसको आपको फोल्ड करना होगा। ये देखिए, साइड्स में मैंने एक इंच पे फोल्ड किया है। फोल्ड करने के बाद आपको इस कॉर्नर पे टॉप पार्ट की कमर पार्ट और कॉर्नर दोनों कहाँ पे बराबर होता है वहाँ पे आपको बराबर से जोड़ के रखना है। ये देखिए, इस तरह से मैंने बराबर से जोड़ के रख दिया है टॉप पार्ट को।
यहाँ पे एक मार्किंग करेंगे चौक से। ये देखिए, इस तरह से मैंने मार्क कर दिया है। स्कर्ट पार्ट की कॉर्नर को और टॉप पार्ट की कमर पार्ट को दोनों को बराबर से जोड़ के एक मार्किंग करना है। इसके बाद इस कॉर्नर से दोनों साइड आपको लेंथ लेना होगा। ये देखिए, दोनों की साइड्स में एक ही लेंथ होना चाहिए। कॉर्नर पॉइंट से आपको दोनों साइड मार्किंग मेजरमेंट लेना होगा। दोनों की साइड एक ही लेंथ होना चाहिए। दोनों side nine and half inch आ रहा है लेंथ। इस तरह आपको राउंड शेप देना होगा कमर पार्ट को। इसके बाद स्कर्ट की लेंथ को मार्क करना है। स्कर्ट की लेंथ हमें रेडी करना है 28 इंचेस, 1 इंच ऐड करेंगे नीचे फोल्डिंग के लिए और ऊपर जॉइंट के लिए। एक से डेढ़ इंच आप ज़्यादा ले सकते हो लेंथ में। फ्रॉक की लेंथ मुझे रेडी करना है 40 इंचेस और टॉप पार्ट की लेंथ 12 इंचेस माइनस किया तो टोटली स्कर्ट पार्ट के लिए लेंथ मुझे रेडी करना है 28 इंचेस, 1 इंच ऐड कर दिया है मैंने। टोटली स्कर्ट पार्ट के लेंथ को मार्क करना है 29 इंचेस पे। कमर कमर की मार्किंग से नीचे आपको इस तरह अम्ब्रेला शेप में 29 इंचेस 29 इंचेस पे मार्क करना होगा। पूरे कमर की मार्किंग से नीचे आपको 28 इंचेस पे मार्क करना है। ये देखिए, अम्ब्रेला शेप में मैंने मार्किंग किया है स्कर्ट पार्ट के लेंथ को। अभी हम इसको कट करेंगे। पहले हम कमर पार्ट को कट करेंगे, इसके बाद नीचे स्कर्ट पार्ट की लेंथ को कट करेंगे। किड्स के ड्रेस के ऊपर मैंने बहुत सारे वीडियोस बना लिया है। किड्स के लिए लहंगा ब्लाउज कटिंग और स्टिचिंग वीडियो देख सकते हो, अंब्रेला लहंगा की कटिंग देख सकते हो और इसके साथ चोली भी, बहुत सारे चोली वीडियोस को भी मैंने अपलोड किया है मेरे चैनल में। आप जाके मेरे चैनल में चेक कर दीजिए। एक ही लिस्ट में आपको किड्स की ड्रेसेस के ऊपर एक प्लेलिस्ट ही मिल जाएगी। प्लेलिस्ट के ऊपर लिंक कर क्लिक कर दीजिए और सारे वीडियोस को देख लीजिए। इस तरह मैंने अंब्रेला frock के लिए कपड़े को कट किया है, टॉप पार्ट और स्कर्ट पार्ट को। नेक्स्ट वीडियो में आपको इसकी स्टिचिंग दिखाऊंगी मैं। स्टिचिंग वीडियो देखना चाहते तो मेरे चैनल को आपको सब्सक्राइब कर, मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया तो मैंने अपलोड किया हुआ सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर आएगी। आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए आपके फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरे चैनल का नाम है लेडीज़ क्रेज़। इस वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।